नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. साल 2022 का आखिरी चंद्र ग्रहण क्या भारत में दिखाई देगा, कब लगेगा, आइए जानते हैं तमाम बातें विस्तार से। sutak ka समय क्या होगा? साल 2022 का दूसरा चंद्र ग्रहण इस बार 8 नवंबर को लगने जा रहा है और ये साल का अंतिम चंद्र ग्रहण होगा। अगर हम वैज्ञानिक या धार्मिक कारणों की माने तो चंद्र ग्रहण का बहुत महत्व है, क्योंकि ये एक विशेष घटना के रूप में भी देखा जाता है और पौराणिक ग्रंथों के अनुसार जब चंद्र ग्रहण लगता है तो इसका असर पूरे ब्रह्मांड पर पड़ता है। ज्योतिष कहता है कि साल 2022 में चार ग्रहण हैं और उनमें से दो सूर्य ग्रहण, दो चंद्र ग्रहण। तो जो ये अंतिम साल का चंद्र ग्रहण है ये भारत में दिखाई नहीं देगा। ऐसे में भारत में इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। तो ये चंद्र ग्रहण चूँकि सूतक काल चंद्र ग्रहण के 9 घंटे पहले ही शुरू हो जाता है। हालांकि भारतीय समय के अनुसार 8 नवंबर को दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से चंद्र ग्रहण शुरू होगा और शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। यह साल का चूँकि अंतिम चंद्र ग्रहण है और इसका प्रभाव भारत समेत दक्षिण पूर्वी यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अटलांटिका, हिंद महासागर में दिखाई देगा। हालांकि चंद्र ग्रहण लगता कैसे है ये जानना भी जरूरी है। देखिए, पूर्ण तौर पर चंद्र ग्रहण तब लगता है जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक सीध में आ जाते हैं और साथ ही जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है तब भी चंद्र ग्रहण की स्थिति बनती है। तो साल का दूसरा चंद्र ग्रहण भारत में चूंकि दिखाई नहीं देगा और आ, दिन के समय लग रहा है, इसलिए यहाँ पर इस चंद्र ग्रहण का मान भी नहीं है और धार्मिक प्रभाव भी नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पर तमाम नियमों का पालन करने की आवश्यकता नहीं है। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।